क्या आप सोते सोते पैसा कमाना चाहते हैं स्टॉक मार्केट से और मार्केट की वॉलेटिलिटी से भी बचना चाहते हैं? डेली चार्ट नहीं देखना है, स्क्रीन नहीं देखना है, फिर भी स्टॉक मार्केट से पैसा कमाना है, तो क्या आप मेरा इशारा समझ रहे हैं मैं कौन सी बात कर रहा हूं? अगर सोच रहे हैं तो बिल्कुल सही है, मैं उसी इनकम की बात कर रहा हूं जो देगा सोते सोते प्रॉफिट। जी हाँ, डिविडेंड इनकम। साथ में बताऊंगा दस हजार रुपए पर मंथ डिविडेंड के लिए कितना इन्वेस्ट करना होगा। साथ में एक स्क्रीनर भी दूंगा जहां से टाइम टू टाइम आप बेस्ट डिविडेंड स्टॉक भी देख सकते हैं। साथ में यह भी बताऊंगा कि सिर्फ डिविडेंड पेइंग स्टॉक में जाना चाहिए या growth plus dividend paying stock में जाना चाहिए, और बेस्ट डिविडेंड पेइंग स्टॉक कौन से हैं। तो भैया वीडियो एक है, कहानी चार, यानी चार वीडियो का मटेरियल सिर्फ एक वीडियो में, टाइम की बचत और मजे ही मजे। तो जल्दी से वीडियो को मजे ही मजे में लाइक कर दीजिए, तो देर किस बात की, और पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपके स्क्रीन पर दिख रहा है किस तरीके से लोगों ने सीख कर जियो फाइनेंशियल में पैसे कमाए, और लोग पूछ रहे हैं सर आपने कैसे जियो फाइनेंशियल को पकड़ा। तो यही है लर्निंग, जहां पे मैं कहता हूं टिप्स से नहीं, स्टॉक का घोड़ा कब दौड़ रहा है उस पे चढ़ाई करने से पैसा बनता है। और यही सिखाने वाले हैं हम 25 फरवरी की स्टॉक मार्केट मास्टर क्लास में, जहां पे आईपीओ ट्रेडिंग सेटअप वो बादशाह है जो आपको बहुत मोटा पैसा कमा के देता है। वहां पे भी आईपीओ की जो बाढ़ लगी हुई है वहां पर बहुत सारे मौके मिलते हैं, अगर आप प्रॉपर से फॉलो करते होगे तो वो लर्निंग हम आपको कई बार बताए हैं। तो 25 फरवरी की क्लास में इंट्राडे, स्विंग, पोजिशनल सब सिखाएंगे। इक्विटी, फ्यूचर, ऑप्शन कहीं भी ट्रेड कर सकते हो। रिवीजन क्लास होगी जो इंडिया में कोई नहीं देता है, हैंड होल्डिंग मिलेगा जो इंडिया में कोई नहीं देता है, स्टडी मटेरियल मिलेगा, ट्रेडिंग जनरल मिलेगा, स्क्रीनर मिलेगा, अनलिमिटेड बेनिफिट मिलेंगे। आप बिजनेसमैन हैं, जॉब में हैं, पूरा दिन मार्केट को दे नहीं पाते, सही है ना, तो वहां पे हम आपको देंगे टीचर जिससे आपको हेल्प मिले, आप ग्रो कर सके, पैसे कमा सके, नौकरी से आजादी, सेकंड अर्निंग। लेडीज के लिए डिस्काउंट है, आर्मी पर्सन के लिए डिस्काउंट है, हैंडीकैप के लिए डिस्काउंट है। आप ईएमआई से भी ले सकते हैं, buy now pay later service भी है। तो nine seven zero eight zero nine four three two one पे कॉल कीजिए और मुलाकात कीजिए मेरे से 25 फरवरी की क्लास में, जहां हम और आप एक साथ बात करेंगे, सीखेंगे और कमाएंगे। तो इस वीडियो में हम उन स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो पीएसयू में भी है, मिनिमम 4% का dividend yield भी दे रहे हैं, साथ ही एक साल में मिनिमम 80% का रिटर्न भी दिया है, क्योंकि 4% का डिविडेंड जो है ना जनरली अच्छा रिटर्न माना जाता है। तो अब सवाल ये है कि भैया डिविडेंड है क्या? तो डिविडेंड बेसिकली एक प्रॉफिट शेयरिंग है, यानी कि कंपनी अपने नेट प्रॉफिट में से कुछ प्रॉफिट शेयर होल्डर को देती है और यही डिविडेंड कहलाता है। Dividend yield कैसे कैलकुलेट होता है वो बता देता हूं। तो dividend yield equal to total dividend declared divided by current market price. यानी अगर कंपनी ने पूरे फाइनेंशियल ईयर में 20 रुपए का डिविडेंड डिक्लेयर किया है और करंट मार्केट प्राइस 100 रुपए है तो dividend yield हुआ 20%। लेकिन high dividend paying stock अच्छे होते हैं या ग्रोथ वाले, ये कॉमन सवाल आना चाहिए आपके मन में। आप इन्वेस्टमेंट क्यों करते हैं? ज्यादा से ज्यादा रिटर्न कमाने के लिए, सही है ना? तो आइए देखते हैं High dividend yield PSU stock versus versus growth stock जिसमें डिविडेंड मिल रहा है उसके परफॉर्मेंस को बिग आई ओपनर मिलेगा। चारों कंटेंट को वन बाय वन करेंगे, बट एक स्टॉक ऐसा बताइए जिसकी प्राइस सबसे ज्यादा है और वो जब भी डिविडेंड अनाउंस करता है मीम का भंडार लग जाता है। तो जल्दी से नाम बताइए, लास्ट में वो नाम मैं बताऊंगा, आप भी हंसते हंसते लोटपोट हो जाएंगे। तो एक बिग आई ओपनर देते हैं। स्क्रीन पर हिंदुस्तान जिंक का चार्ट आपको दिख रहा है और 2023 की टोटल डिविडेंड हिस्ट्री दिख रही है। टोटल बावन रुपए पर शेयर का डिविडेंड डिक्लेयर किया है कंपनी ने। जब मैं वीडियो बना रहा हूं तब कंपनी का जो मार्केट प्राइस है 310 रुपए का है। dividend yield देखेंगे तो 52 डिवाइडेड बाय 310 गुने 100 इक्वल टू 16.77%। तो dividend yield 16.77% आपने देख लिया। अब अगर स्टॉक के रिटर्न को देखें तो एक साल का रिटर्न माइनस वन परसेंट, यानी ओवरऑल dividend yield रिटर्न जो स्टॉक में मिला माइनस कर दीजिए तो 15% का गेन है। एक एग्जांपल और देता हूं, फिर मैं समरी मिलाऊंगा। इस कंपनी ने डिविडेंड तो इस पीएसयू के मुकाबले में तीन गुने से भी ज्यादा दिया है। हम बात कर रहे हैं वेदांता की, पीएसयू नहीं है लेकिन लर्निंग के लिए बेहतरीन एग्जांपल है। कंपनी ने फाइनेंशियल ईयर 2023-24 में लगभग 18% का डिविडेंड दिया है, यानी कि सिर्फ डिविडेंड से ही एक Mutual fund के एवरेज रिटर्न से भी ज्यादा का रिटर्न आपको मिला है, जिसके कारण लोग वेदांता में इन्वेस्ट करना पसंद करते हैं। लेकिन अगर एक साल के रिटर्न की बात करें तो कंपनी ने पिछले एक साल में माइनस इलेवन परसेंट का रिटर्न दिया, यानी देखने को अठारह परसेंट, ग्यारह परसेंट माइनस हो गया तो आपके घर में बचा कितना, सात परसेंट। मैंने इसलिए दिखाया कि आप खुद समझिए कि डिविडेंड देने वाले स्टॉक में इन्वेस्ट करना चाहिए या ग्रोथ स्टॉक में, क्योंकि वेदांता ने लगभग 18% का डिविडेंड तो दे दिया, लेकिन कैपिटल तो 11% घट चुका है ना। इसका अर्थ क्या है, अगर सिर्फ हम डिविडेंड, हाई डिविडेंड के पीछे पागल होते हैं तो कहीं ना कहीं अगर वो शेयर गिर रहा है तो हमारा डिप्रिसिएशन में आ रहा है इन्वेस्टमेंट, करेक्ट है। तो यानी अगर सिर्फ डिविडेंड देखकर कर रहे हो तो आप गलत हो। यहां पर अगर स्टॉक ग्रोथ दे रहा है एज अ रिटर्न वाइज और वहां पे डिविडेंड भी मिल रहा है और ये दोनों का तड़का जब मिलता है तो मिलता है धमाकेदार रिटर्न, करेक्ट है। तो यहां पर एक चीज और आपको बता देता हूं, डिविडेंड इनकम एक टैक्सेबल इनकम है। आप जिस टैक्स स्लैब में आते हैं उतना परसेंटेज आपको टैक्स पे करना होता है। लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पर सिर्फ 10% का टैक्स होता है। तो यानी समरी अगर हम निकाल लें तो हमें डिविडेंड भी लेना है और कैपिटल भी ग्रो करना है, दोनों काम साथ-साथ करना है। इसलिए अब मैं कुछ ऐसे स्टॉक के बारे में बताने जा रहा हूं, यानी पार्ट टू, चार वीडियो का पहला पार्ट कवर हो गया, अब पार्ट टू, जिन्होंने डिविडेंड तो बढ़िया दिया है लेकिन रिटर्न की बात आप खुद से देख लीजिए। हमने पूरे फाइनेंशियल ईयर 2023-24 में सारे डिविडेंड को ऐड किया और उसको डिवाइड किया करंट प्राइस से। तो यहाँ पर जो स्टॉक हम ले रहे हैं वो लर्निंग पर्पस के लिए कि मैं कैसे सोचता हूँ, जो मैंने बताना शुरू किया है, क्योंकि क्या होता है जब भी वीडियो बनती है लोग ये समझते हैं बाय सेल की रिकमेंडेशन है, कर लिया बिना जानकारी के, और फिर बाद में ब्लेम गेम स्टार्ट होता है। तो प्लीज कोई बाय सेल रिकमेंडेशन नहीं है। यहाँ पर पहला स्टॉक है बीपीसीएल। बीपीसीएल ने टोटल 4% का dividend yield डिक्लेयर किया है फाइनेंशियल ईयर 2023-24 में। पहला डिविडेंड चार रुपए का डिक्लेयर किया था, जिसका एक्स डेट था 11 अगस्त 2023। उसके बाद इक्कीस रुपए का डिविडेंड डिक्लेयर किया था 22 दिसंबर 2023 को। बात करें एक साल के रिटर्न की तो छियानवे परसेंट का रिटर्न दिया। ध्यान से समझिएगा क्योंकि यही सब चीजें किसी भी इन्वेस्टर को पैसा बना के देती हैं। सेकंड स्टॉक है एनएमडीसी, चार परसेंट का डिविडेंड डिक्लेयर किया है और मजे की बात यह है कि 5.75 रुपीस का डिविडेंड कमाने का मौका अभी भी आपके पास है, जिसका एक्स डेट है 27 फरवरी 2024। एक्स डेट वो डेट होता है जिससे पहले आप शेयर बाय करते हैं तो आप डिविडेंड के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। अगर एक साल के रिटर्न की बात करें तो लगभग 101% का बम्पर रिटर्न दिया है। आप गौर करो, स्टॉक एप्रिसिएशन और डिविडेंड दोनों मिल रहा है। तीसरा स्टॉक है बालमर लॉरी इन्वेस्टमेंट, 2023-24 में लगभग 5% का डिविडेंड डिक्लेयर किया है। एक साल का रिटर्न देखें तो 85% का रिटर्न जनरेट किया है। अगर चौथे स्टॉक पे आते हैं तो कोल इंडिया है, 23-24 में लगभग 5% का डिविडेंड डिक्लेयर किया है। कोल इंडिया को हम आगे भी एग्जांपल पे लेने वाले हैं, भूलिएगा मत, क्योंकि अभी वीडियो का दो पार्ट बचा हुआ है। बात करें एक साल के रिटर्न की तो लगभग 120% का रिटर्न इसने दिया है। हमारी फिफ्थ कंपनी है इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन, लगभग 4% का डिविडेंड डिक्लेयर किया है फाइनेंशियल ईयर 23-24 में। बात करें एक साल के रिटर्न की तो कंपनी ने पिछले एक साल में लगभग 131% का बम्पर रिटर्न दिया है। अब मैं कुछ ऐसी कंपनियां बताने वाला हूं जिन्होंने 4% से कम का डिविडेंड दिया है, बट रिटर्न को देखकर आपके होश उड़ जाएंगे। पीएफसी डिविडेंड लगभग 2% का दिया है, लेकिन एक साल का रिटर्न 264% का है। आरईसी 2% का डिविडेंड, लेकिन एक साल का रिटर्न देखेंगे तो 308% का रिटर्न है। तो मैं बताना ये चाह रहा हूं कि आपको अच्छा भी दिखाया, बुरा भी दिखाया, ज्यादा रिटर्न भी दिखाया, कम रिटर्न भी दिखाया, बट समरी है कि भैया पूंजी भी बढ़े और डिविडेंड भी मिले, इससे अच्छा नहीं है, राइट। अब हम बात करते हैं तीसरे पार्ट पे, दस हजार रुपए हर मंथ अगर हमें मिले तो कितना रुपया इन्वेस्ट करना पड़ेगा, करेक्ट है। अगर आपको हर महीने दस हजार रुपए का डिविडेंड इनकम चाहिए और डिविडेंड 5% ईयरली है, जैसे मान लीजिए कोल इंडिया में, तो कितना इन्वेस्ट करना पड़ेगा, चलिए देखते हैं एग्जांपल से। तो दस हजार रुपए हर महीने यानी एक लाख बीस हजार रुपए साल का डिविडेंड इनकम, तो आपका टोटल इन्वेस्टमेंट होता है एक लाख बीस हजार गुने सौ डिवाइडेड बाई पांच इक्वल टू चौबीस लाख, यानी कि चौबीस लाख के इन्वेस्टमेंट पे आप देखेंगे तो एक लाख बीस हजार जो कि पांच परसेंट आता है। मैंने कोल इंडिया का एग्जाम्पल इसलिए लिया क्योंकि को, कोल इंडिया ने एक साल में सौ परसेंट का रिटर्न दिया, तो टोटल रिटर्न हुआ चौबीस लाख प्लस एक लाख बीस हजार यानी पच्चीस लाख बीस हजार। इन्वेस्टमेंट, ग्रोथ, डिविडेंड तीनों आपके सामने है। लेकिन सवाल यह है कि क्या सबके पास चौबीस लाख हैं?
नहीं ना। तो हमें इन्वेस्टमेंट कहाँ करना चाहिए? हमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए ग्रोथ प्लस डिविडेंड में, ना कि सिर्फ हाई डिविडेंड में। ये मेरी तरफ से एक लर्निंग है। फिर भी अगर आपने मन बना लिया कि हाई dividend yield वाला देखना है और खुद ही डिसीजन करना है, तो वीडियो के शुरू में मैंने क्या बोला था कि मैं आपको एक स्क्रीनर भी बताने वाला हूं, राइट, जहां से आप खुद से कर पाओगे और कैसे कर पाओगे। तो देखिए लिंक क्या है डिस्क्रिप्शन में, उस लिंक पर क्लिक करना है, वहां एक क्वेरी सर्च आएगा जो आपके स्क्रीन पर दिख रहा है। फिर वहां पे हमें dividend yield डालना है। फिर dividend yield वाले कॉलम पे क्लिक करके आप सॉर्ट कर सकते हैं असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में, जो मैंने आपके सामने किया है। और जब ये सामने किया है तो आपके सामने स्टॉक की लिस्ट आपको दिख रही है। तो एक साल का रिटर्न मैंने यहां पर इसलिए लिया है क्योंकि पिछले एक साल में पीएसयू ने बम्पर रिटर्न दिया है या मार्केट भी सही दे रहा है। वहीं पर जो स्टॉक नहीं भागे हैं, हिंदुस्तान जिंक का भी एग्जांपल आपके सामने है कि dividend yield ज्यादा है, वेदांता का dividend yield ज्यादा है, बट स्टॉक ने पॉजिटिव रिटर्न नहीं दिया है। तो इससे आपको लर्निंग भी मिल रही है, खुद से आप टाइम टू टाइम फिल्टर भी कर रहे हैं, तो आपको कहीं से कोई दिक्कत नहीं हो रही है। तो ये लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप इससे खुद से सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर इन सब की समरी बताएं तो हमने स्क्रीनर दे दिया जिससे आप टाइम टू टाइम चेक कर सकते हैं। दूसरा, दस हजार रुपए अगर हर मंथ आपको चाहिए डिविडेंड, उसके लिए कितना पैसा इन्वेस्टमेंट करना है वो भी मैंने बता दिया। उस कैलकुलेशन पे आप ज्यादा या कम का कैलकुलेशन कर सकते हैं। तीसरा, जो बेहतर शेयर है वो भी मैंने बता दिया। चौथा, डिविडेंड स्टॉक के पीछे भागने की जगह ग्रोथ प्लस डिविडेंड स्टॉक में जाना चाहिए, वो भी आपको बता दिया। सोते सोते कैसे पैसा आएगा वो भी बता दिया। और अब समरी है उसकी जो मैंने पूछा था, कौन सा ऐसा शेयर है जो सबसे महंगा है और उसका जब भी डिविडेंड की स्टोरी आती है मीम्स की बाढ़ बन जाती है, और उसका नाम है एमआरएफ। तो कैसी लगी लर्निंग और अर्निंग कमेंट में बताइएगा और लोगों के साथ शेयर करके प्यार मोहब्बत देते रहिए।